हेलो स्टूडेंट्स, मैं रवि रंजन आप लोगों का स्वागत करता हूं Magnet Brains Hindi में, जो आपको प्रोवाइड करता है सातवीं से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर दो चैप्टर आपको फ्री करवा दिया और कह दिया जाए भाई बाकियों के लिए सब्सक्रिप्शन लो, कोई सा चार्ज पे करो तब जाके कंप्लीट वीडियोस मिलेगी। तो भाई ऐसा यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ आपको मिलता है best quality content, complete content, और इसके लिए आपको किसी तरह का कोई भी चार्ज नहीं पे करना, यानी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ओके, चलो भाई सेशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं भाई क्या पढ़ने वाले हैं आज। तो आज हम पढ़ने वाले हैं पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन, जो कि कक्षा 10वीं का पार्ट 13 है, और फाइनली इसमें हम पहुंच चुके हैं इसके पार्ट 5 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में। ओके, यानी कि जो आपके बोर्ड के एग्जाम से बहुत ही ज्यादा बेहतरीन क्वेश्चन है वो हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं इन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज में, और यहाँ पर पार्ट 5 पे पहुंच चुके हैं और इसमें देखेंगे भाई कौन से सबसे बढ़िया वाले और मस्त वाले और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, चलो भाई देखते हैं क्वेश्चन कैसे कैसे हैं। यहां पर आते हैं तो भाई पहला क्वेश्चन जो है 25वां क्वेश्चन, क्योंकि इससे पहले के 24 क्वेश्चन हम कंप्लीट कर चुके हैं बाकी के सेक्शन सेशन में। अब यहाँ जो 25वां क्वेश्चन उसमें हम देख रहे हैं कि भाई एक गोल्फ गेंद का व्यास जो है वो 4.1 सेंटीमीटर है। बड़े बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं, कहना क्या चाहता है कि भाई एक गोल्फ गेंद का व्यास जो है वो कितना है, चार पॉइंट एक सेंटीमीटर का है, ठीक है। इसके पृष्ठ, पृष्ठ पर 2 मिलीमीटर त्रिज्या के 150 गड्ढे हैं। आपने देखा होगा गोल्फ अगर गेंद देखे हो तो गेंद के ऊपर जो होते हैं गड्ढे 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 बहुत सारे होते हैं भाई, गड्ढे होते हैं। जैसे कि मैं बात करूं कि भाई मैंने एक गोल बनाया इस तरह से, भाई ये गेंद बना दी, और गेंद की बात की जाए तो इस पर गड्ढे होते हैं, कहां पर, इसके एंड पॉइंट पे भाई ऐसे ऐसे गड्ढे होते हैं भाई, इस तरह के गड्ढे होते हैं गेंद पे। भाई इस तरह से गड्ढे, ये क्या है, इसके आउट साइड बाउंड्री पे क्या है, गड्ढे होते हैं। यानी मैं इसको बना दूं बढ़िया तरीके से तो भाई कैसा बन रहा है ये, तो यहां पर हम देखना चाहें तो भाई ये कुछ इस तरीके का बन जाएगा, भाई ये बन गया, इस तरह की गेंद बन गई पूरी। गेंद पर क्या होते हैं भाई, गोल्फ का गेंद है, गेंद के ऊपर गड्ढे, थोड़े बड़े गड्ढे बना दिए लेकिन वैसे ही गड्ढे होते हैं। ओके चलो भाई ठीक है, तो इस तरह के गड्ढे गड्ढे हैं। अब इसने ये कहा है कि भाई 4.1 सेंटीमीटर व्यास है, मतलब ये जो पूरा था ना इसका व्यास जो है वो 4.1 सेंटीमीटर था इस पूरे गेंद का। ओके, और इसके पृष्ठ पर 2 मिलीमीटर त्रिज्या के, मतलब ये जो गड्ढे हैं ना इनकी जो त्रिज्या है भाई, इनकी त्रिज्या की मैं बात करता हूं, यहां से कहूं भाई इनकी त्रिज्या जो है ये त्रिज्या ये है दो मिलीमीटर की, दो एम एम की त्रिज्या है, ठीक है भाई। गड्ढे के अर्धगोले आकार मानते हुए संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, मतलब गड्ढे को अर्धगोले के आकार का माना गया है और उस अकॉर्डिंग हमें बताना है इस पूरे का पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा। अब देखो पृष्ठ क्षेत्रफल किस प्रकार से कैसे क्या निकाला जाए इसमें। देखो यहाँ पर बच्चे बिल्कुल कंफ्यूज होते हैं। कंफ्यूज होने का मतलब ये होता है कि भाई यहाँ पर इसको निकाल देते हैं, भाई पूरे का पृष्ठ क्षेत्रफल निकाला और एक सौ पचास गड्ढे तो एक सौ पचास को माइनस कर दिया, बात खत्म, इतना कर दिया। लेकिन नो, यहाँ पर देखो इसका पृष्ठ क्षेत्रफल समझिए होता कैसा है। अगर मान लो इसको आपने उठाया और पेंट के डिब्बे में डुबो के निकाल लिया, पेंट में डुबो के निकाल लिया, जैसा कि मैंने तरीका आपको बताया हुआ है कि पृष्ठ क्षेत्रफल कैसे समझ में आएगा आपके, तो इसको आप लेकर पेंट के डिब्बे में निकाल लोगे डाल के, कहां कहां पेंट लगेगा इसके, तो इसके पेंट लगने की बात की जाए तो ये जो रेड वाला पोर्शन दिख रहा है इस पर पेंट लग जाएगा, और ये जो गड्ढे वाली चीज है इसमें भी सब जगह पेंट लग जाएगा। भाई अंदर अंदर की बात की जाए तो अंदर भी पेंट लग जाएगा, भाई लग जाएगा अंदर भी पेंट। तो ये चीज जाएगा, यानी जहां जहां आपके पेंट लग रहा है वो सारा इसका पृष्ठ क्षेत्रफल है। यानी कि अगर इसका पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है तो भाई क्या करना पड़ेगा, तो इसका बाहर का क्षेत्रफल, ये जो रेड वाला पोर्शन है, ठीक है, और जो गड्ढे वाला, इन सबको जोड़कर लिखना पड़ेगा। और वो कैसे जुड़ेगा तो यहां देखिए, तो यहां पर सबसे पहले हम लिखते हैं यहां पर हल, और इसमें लिखेंगे भाई गोल्फ गेंद जो हमारे पास है, तो यहां पर लिख दिया भाई गोल्फ गेंद की त्रिज्या। भाई गोल्फ गेंद की जो त्रिज्या है उसको मैंने कैपिटल आर माना है, और ये कितना दे रखा है, तो भाई व्यास है चार पॉइंट एक, तो त्रिज्या कितनी होगी, तो ये इसका आधा होगा भाई चार पॉइंट एक बटे में दो सेंटीमीटर, भाई इतना हो गया इसकी त्रिज्या। डन, चलो ठीक है। अब उसके बाद क्या है, तो इसके ऊपर जो गड्ढे हैं, छोटे छोटे गड्ढे जो दिए हैं, तो गड्ढे की बात की जाए तो भाई गोल्फ गेंद पर जो गड्ढे हैं, एक मिनट, की त्रिज्या, इसके त्रिज्या की बात की जाए तो इसको स्मॉल are मान लिया गया है, और ये कितना है, ये है टू एम एम, भाई दो एम एम है। और दो एम एम का मतलब क्या है, तो इसको अगर मैं दस से भाग करता हूं, दो बटे दस किया जाए तो ये सेंटीमीटर में आ जाएगा। इसको अगर हम भाग करते हैं तो ये आ रहा है जीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर, ठीक है भाई, ये चीज आ गया। यानी कि ये जो छोटे छोटे गड्ढे हैं ना, इनकी त्रिज्या जो दे रखी है वो 0.2 सेंटीमीटर दे रखी है। डन, चलो ठीक है। अब हमें ज्ञात करना है गेंद का पृष्ठ क्षेत्रफल, वो भी क्या, अर्धगोले गड्ढों को अर्धगोला मानते हुए संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, यानी हमने लिखा भाई गेंद का का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल मतलब टोटल surface एरिया, भाई पूरे गेंद का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। ओके, और ये कैसे ज्ञात होगा, तो पहले आएगा गोले का क्षेत्रफल, ये जो गोला है, ठीक है ना, इस गोले का, तो यहाँ यहाँ हम देखेंगे भाई गेंद का क्षेत्रफल या फिर गोले का क्षेत्रफल, surface Area पृष्ठ क्षेत्रफल कह सकते हैं। प्लस में भाई, प्लस में क्या माइनस में, भाई यहाँ माइनस में क्या होगा, पहले तो पूरा गोला किया, लेकिन गोले की बात की जाए तो ये रेड वाला सारा थोड़ी है, ये तो इतना इतना गैप छूटा हुआ है, और जो ये गैप छूटा हुआ है कैसा है, तो यहाँ पर तो ये कुछ इस तरह का है, इस तरह का वृत्त जैसा गैप छूटा हुआ है, ऐसा ही है। अब वृत्त जैसा गैप मतलब पाई आर स्क्वायर हटा रखा, और कितने, तो भाई इसमें से जैसे मैं बताऊं गोल्फ का गेंद है, इसमें से 150 और क्या है भाई पाई आर स्क्वायर को घटाया गया है, क्योंकि वृत्त के क्षेत्रफल को घटाया गया। डन, चलो ठीक है। और उसके बाद जैसे ही आपने इसमें पेंट में डुबोया था, ये अंदर अंदर हिस्से में लग गया था, तो मैं अंदर अंदर की मैं बात करूं तो भाई इसकी अगर मैं बात करूं इस वाले की, ठीक है, तो ये कितना है, तो इसकी मैं बात करूं तो ये होता है दो पाई आर स्क्वायर. ये क्या है भाई, अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल है, जो कि कितना आएगा, दो पाई आर स्क्वायर आएगा। डन, चलो भाई। और ये वाला जो यहां पर है ये पोर्शन, ये कितना था, तो ये वाला था आपका पाई आर स्क्वायर. तो इसको तो घटाया गया है, पाई आर स्क्वायर डेढ़ सौ आपके गड्ढे थे, तो भाई डेढ़ सौ पाई आर स्क्वायर घटाया गया, लेकिन यहां पर एक्स्ट्रा पेंट लगेगा जो कि दो पाई आर स्क्वायर के साथ है, यानी कि मैं इसमें लिख सकता हूं कि प्लस में आएगा 150 गुने में भाई दो पाई आर स्क्वायर, भाई आएगा। डन, चलो ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं। तो गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होता है, तो ये होता है आपका फोर पाई आर स्क्वायर होता है। यहां पर देखा गया डेढ़ सौ पाई आर स्क्वायर और डेढ़ सौ गुने में दो, यानी कि तीन सौ पाई आर स्क्वायर है। भाई डेढ़ सौ गुने दो कितना होता है, तीन सौ होता है, तो तीन सौ में से डेढ़ सौ गया, एक सौ पचास गया, कितना बचेगा, तो भाई एक सौ पचास प्लस का बचेगा, ये बच गया आपके पास। अब इसको हम सॉल्व करते हैं तो क्या कुछ कॉमन आ रहा है इसके अंदर, तो भाई पाई कॉमन आ रहा है, तो हमने यहाँ पर पाई को कॉमन ले लिया और बच गया फोर, और आर का स्क्वायर, ये कैपिटल आर कितना है, तो कैपिटल आर है चार पॉइंट एक है, भाई चार पॉइंट में एक बटे में दो गुने में चार पॉइंट में एक बटे में दो प्लस में भाई यहाँ पर 150, ठीक है। और उसके बाद भी क्या है, तो भाई पाई तो कॉमन ले लिया, सिर्फ आर बचा और आर का मान 0.2 है, यानी हमने कर दिया 0.2 गुने में 0.2, ठीक है भाई, ये चीज हो गया। ओके, अब यहां पर करते हैं इकतालीस का वर्ग। इकतालीस का वर्ग कितना होगा, तो इकतालीस के वर्ग की बात की जाए तो ये हो जाएगा भाई पच्चीस में से नौ गया, कितना बचता है, तो सोलह बचता है, तो यहां पर भाई सोलह आ गया और नौ का <laughs> वर्ग इक्यासी, तो <clears throat> यहां पर हम देखते हैं इकतालीस का वर्ग जो आएगा वो आ गया सोलह सौ इक्यासी, यानी दो के बाद पॉइंट है तो ये आ जाएगा सोलह दशमलव आठ एक। ये आपको ट्रिक बता रखी है, ये आपको पता होनी चाहिए। ओके भाई, इनको इससे गुना किया और हमारे पास सोलह दशमलव आठ एक आ गया। अब उसके बाद इसी को हम चार से चार से क्यों गुना करेंगे, दो दूनी चार से चार तो कट ही गया भाई, ये कट गया। अब ये हमारे पास कितना आ रहा है, तो भाई पाई का मान क्या कुछ रखना है हमें यहाँ पर, तो दिया हुआ तो नहीं है, यानी हम बाईस बटे सात रख सकते हैं। और उसके साथ यहाँ पर हमने लिखा हुआ है सोलह दशमलव में आठ एक है, प्लस में यहाँ की बात करें तो ये दो दूनी चार आएगा, ठीक है भाई, और वो भी चार कैसा आएगा, तो जीरो पॉइंट फोर आएगा, जीरो पॉइंट जीरो फोर आएगा भाई। इसको जब गुना करेंगे तो दो दूनी चार यानी जीरो पॉइंट जीरो फोर आएगा। इसको जब एक सौ पचास से गुना करेंगे तो कितना आएगा, तो भाई इसको जब मैंने गुना किया एक सौ पचास से, तो भाई चार जीरो जीरो और चार पंचे बीस का जीरो हासिल दो, चार एकम चार और दो छः, और दो के बाद पॉइंट ये आ जाएगा, मतलब सिर्फ आ रहा है छः। भाई क्या आ रहा है, सिर्फ छः आ रहा है, सिर्फ छः मतलब इसको यहाँ पर छः लिख दिया। अब हमारे पास कितना है, तो ये Surface Area मतलब मैं कहूँ तो इसको ए लेकर हम चल रहे हैं, ठीक है, ये ए लेके चल रहे हैं। यहां पर फाइनली मैंने लिख दिया ए के बराबर कितना आ रहा है, तो भाई बाईस बटे में सात है, गुने में छह जैसे ही जोड़ेंगे तो छह छह बारह, यानी कि कितना बाईस हो जाएगा, बाईस पॉइंट में भाई बाईस दशमलव आठ एक, ये चीज आ गया हमारे पास। ओके, अब देखते हैं क्या ये कट रहा है, तो सात तिया इक्कीस, सात दूनी चौदह, और ये नहीं कट रहा तो लगभग में लेके चलते हैं इसको, लगभग में कितना आएगा, तो बाईस आठ एक जो है इसको हमने सात से भाग किया तो सात <coughs> कितना आ जाएगा भाई, सात तिया इक्कीस, सात दूनी चौदह और सात छिक बयालीस, लगभग छः पे जा रहा है। सब देखो सात छिक बयालीस आएगा ना, तो लगभग छः पर जा रहा है, ठीक है, हम लगभग अप्रॉक्सीमेटली आ सकते हैं। दो के बाद पॉइंट है तो इसके दो के बाद पॉइंट लगा देंगे, तो भाई दो के बाद पॉइंट लगाएंगे तो कितना आएगा, तो भाई बाईस गुने में भाई कितना आ रहा है, तीन दशमलव दो छः, ये आ रहा है सेंटीमीटर स्क्वायर आ रहा है। अब इसको हम गुना कर देते हैं, भाई इसको गुना कर देंगे तो भाई कैसे गुना हो रहा है, तीन दशमलव दो छः जो है इसको गुना किया बाईस से, तो छः दूनी बारह का दो हासिल एक आएगा, दो दूनी चार एक पाँच आएगा, तीन दूनी छः आएगा, फिर छः पाँच दो ही आएगा, और इसको क्या भाई दो सात और छः पाँच ग्यारह का एक हासिल एक, और ये सात आ रहा है, दो के बाद पॉइंट है तो ये पॉइंट लग गया, और ये हमारा आंसर कितना आ रहा है, तो ये आंसर आ रहा है भाई इकहत्तर दशमलव में सात दो सेंटीमीटर स्क्वायर। भाई ये चीज़ आ गया कितना, इकहत्तर दशमलव में सात दो सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका आंसर यहाँ पर कंप्लीट होता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और यहाँ पर आपको समझना था कि मेन चीज़ करनी क्या, देखो मेन पोर्शन यही होता है कि भाई ये कैसे निकाले, ये कैसे हो गया भाई, ये मिट कैसे गया, यहाँ पर हमने लिख दिया भाई, दोबारा लिख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। गेंद का भाई, गेंद का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल जो हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, ओके, और तो गेंद का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या आएगा हमारे पास, तो गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल माइनस में डेढ़ सौ, ये क्या है पाई स्क्वायर, ऐसे ऐसे डेढ़ सौ छेद हैं इसमें, ठीक है, डेढ़ सौ गड्ढे हैं, तो उसको घटाया, उसके बाद उसी गड्ढे के अंदर पेंट लगा था और अंदर वाले का क्षेत्रफल दो पाई स्क्वायर, तो वो भी डेढ़ सौ के साथ गुना किया। यही सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, बाकी तो जस्ट वैल्यूज रखनी है और सॉल्यूशन करना है। डन। तो क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं भाई अगला किस टाइप का है और कैसे उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व करेंगे। ओके, चलो भाई देखते हैं।
हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर 26 और 26वें क्वेश्चन की बात करें तो भाई ये क्या रखा है हमें, एक 10 सेंटीमीटर ऊंचाई तथा 6 सेंटीमीटर आधार के त्रिज्या वाले ठोस बेलन से समान ऊंचाई तथा समान आधार वाले लंबवृत्तीय शंकु हटा लिया जाता है। इस प्रकार शेष ठोस का आयतन तथा संपूर्ण क्षेत्रफल ज्ञात करना है। जैसे कि मैं आपको बताऊं कि यहां पर आपके पास है एक बेलन, ठीक है भाई, ये बेलन है। इस बेलन में से इतने ही आकार, इतने ही ऊंचाई का एक शंकु, इस तरह का शंकु क्या किया गया, इसमें से काट कर निकाल लिया गया बाहर। देखो क्या चीज़ है, जैसे ही आप इसमें से ये चीज़ काट कर निकाल रहे हो, यानी बचा क्या पोर्शन, तो ये वाला पोर्शन सिर्फ बच गया, ठीक है, इसमें से बीच वाले को काट के निकाल लिया गया, डन, चलो ठीक है। अब देखो इसमें क्या क्या चीजें कही है, तो इसमें कहा है सबसे पहले कि भाई इनकी आकृति, इनका ऊंचाई और आधार की त्रिज्या हमें दे रखी थी और समान ऊंचाई का एक शंकु हटा लिया जाता है। इस प्रकार शेष ठोस जो बचा हुआ ठोस है, जो कि ये ब्राउन वाला मैंने बताया है, ठीक है, का आयतन और संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करना है, मतलब इसका आयतन और संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल दोनों ज्ञात करना है। चलो भाई ठीक है, इसको निकालेंगे, बड़े आराम से निकालेंगे, कोई दिक्कत नहीं। तो सबसे पहले यहां पर देखा भाई इसकी त्रिज्या जो थी वो कितनी है, तो भाई छह सेंटीमीटर है, ठीक है। इसकी ऊंचाई की बात करें तो कितनी है, तो इसकी ऊंचाई हमें दे रखी है दस सेंटीमीटर, ठीक है भाई। ये चीज हमारी इसकी ऊंचाई होगी, जिसको हम यहां पर भी कह सकते हैं कि ये इस तरह से ये ऊंचाई जो है वो दस सेंटीमीटर है। डन, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई, तो यहां पर क्या चीज आता है भाई, सबसे पहले हमने लिखा हल, और हल की बात करें तो यहां पर आ रहा है भाई बेलन, जो हमारे पास है बेलन, भाई बेलन की त्रिज्या या बेलन के साथ साथ शंकु भी लिख देते हैं, क्योंकि दोनों की त्रिज्याएं तो सेम है। बेलन लिखो और साथ में शंकु भी लिख दो। भाई दोनों की त्रिज्याएं जो हैं कितनी है भाई, आर है हमने मान लिया है, और ये हमें दे रखा है छह सेंटीमीटर। और उसके बाद क्या है भाई, बेलन और शंकु जो है कि ऊंचाई, भाई दोनों की ऊंचाई भी तो सेम है। भाई ऊंचाई की बात करें तो ये एच हमने माना और ये हमें दे रखा है दस सेंटीमीटर, ठीक है भाई, इतना हो गया। अच्छा देखो इसमें क्या है ना, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल का यूज भी निकालना है, यानी कि हमें इसके तिर्यक ऊंचाई की को भी ज्ञात करना जरूरी है क्योंकि संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल में आएगा, ठीक है, एल का मान आएगा वहां पे, तो हम साथ साथ में निकाल ही लेते हैं। तो भाई यहां पर हमने क्या किया भाई, शंकु की तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक ऊंचाई की मैं बात करूं तो इसको हमने माना एल, और ये कितना होता है, तो ये होता है आपके पास भाई अंडर रूट में आर का स्क्वायर प्लस में एच का स्क्वायर होता है, यही फॉर्मूला होता है एल का, भाई तिर्यक ऊंचाई का यही फॉर्मूला है। अब इसको हम यहाँ पर सॉल्व भी कर लेते हैं, तो आर हमारे पास छः है और ये दस है, और इसका स्क्वायर सॉल्व किया तो ये हमारे पास आ रहा है भाई कितना, तो ये छत्तीस है और प्लस में सौ है, और ये हमारे पास आ गया एक सौ छत्तीस।
एक सौ छत्तीस आ चुका है, डन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलो भाई अब देखो भाई इसमें कुछ कॉमन आ रहा है, तो कॉमन की बात करें तो दो दूनी चार, भाई चार अगर मैं कॉमन ले लेता हूं तो यानी कि मैं लिख सकता हूं इसमें चार गुने में <coughs> अच्छा एक सौ छत्तीस ही रहने देते हैं, इसके बराबर लिख देता हूं भाई। भाई ये आ जाएगा चार गुने में, चार गुने में कितना आएगा भाई, छः तो ठीक है, आ, आ, चार तिया बारह और चार चक सोलह, चौंतीस आ गया, ठीक है भाई ये आ गया। ओके अब देखो चार की मैं बात करता हूं तो चार को क्या लिख सकते हैं, तो चार होता है दो का वर्ग। अब ये दो का वर्ग है यानी इसको बाहर निकाला जा सकता है, यानी हम इसको कह सकते हैं ये आएगा दो रूट चौंतीस आ जाएगा, ठीक है भाई दो का वर्ग है ये तो बाहर आ गया, रूट चौंतीस रह गया जो कि हमारा सेंटीमीटर में आ गया, यानी कि इसकी जो तिर्यक ऊंचाई है वो कितनी आ गई है, दो रूट चौंतीस आ गया। डन, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई अब उसके बाद आते हैं नेक्स्ट पे। भाई आगे की बात क्या करते हैं, तो आगे की बात में ये है कि सबसे पहले हमें निकालना आयतन। तो हम बोलेंगे भाई शेष ठोस का आयतन, भाई यहां पर लिखेंगे हम शेष ठोस का आयतन। भाई बचे हुए ठोस के आयतन की बात करते हैं तो ये आ रहा है भाई हमारा बेलन में से, भाई जो बेलन पूरा है उसमें से शंकु को घटाना है, तो हम यहां पर लिखेंगे क्या, बेलन का आयतन, बेलन का आयतन, इसको मैं नीचे लिख देता हूं, नीचे ज्यादा अच्छा रहेगा भाई, यहां पर लिख देते हैं भाई बेलन का आयतन माइनस में शंकु का आयतन। भाई ये करेंगे भाई पूरे बेलन में से शंकु को घटा देंगे, आ जाएगा। अब भाई इनका आयतन का फॉर्मूला क्या है, तो भाई बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच और शंकु का होता है एक बटे में तीन पाई आर स्क्वायर एच, भाई यही होता है। डन, कुछ कॉमन आ रहा है तो भाई बहुत चीज, पाई आर स्क्वायर एच तो कॉमन पूरा ही आ रहा है, तो भाई यहाँ पर हमने लिखा पाई आर स्क्वायर एच, ये कॉमन ले लिया और बच गया एक माइनस में एक बटे में तीन है और ये आएगा सेंटीमीटर क्यूब में। अब भाई इसका एलसीएम लेंगे तो तीन एकम तीन आएगा और तीन में से एक गया तो दो, भाई दो बटे में तीन आएगा। भाई इसको एलसीएम लेके अब घटाओगे तो एलसीएम तीन आएगा, तीन एकम तीन और में से एक गया दो, तो यानी हम कहते हैं ये पूरा आ गया दो बटे तीन और पाई है और आर स्क्वायर, आर का मान कितना है तो छः है, तो भाई इसको लिख दिया हमने छः, छः, ठीक है, और भाई गुने में छः आएगा। और एच की बात करें तो एच दस है तो ये भी लिख दिया। और हम यहाँ पर देख पा रहे हैं भाई क्या आ रहा है, तो भाई तीन से काटा इसको, तीन दूनी छः आ गया और यहाँ पर दो दूनी चार दाएं चालीस और चालीस छः चौक चौबीस, दो सौ चालीस आ रहा है। तो यानी मैं इसको लिख सकता हूँ कि भाई दो सौ चालीस पाई आ गया।
सेंटीमीटर क्यूब। भाई ये तो आ चुका है ठोस का आयतन, जो आपका ठोस बचा है उसका आयतन कितना आ गया, 240 सेंटीमीटर क्यूब। डन, कोई दिक्कत नहीं है। ओके चलो भाई, अब इसके बाद नेक्स्ट इसने कहा है संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल भी ज्ञात करना है। भाई पहले तो हमने किसका भाई ठोस का आयतन जो ये ब्राउन वाला बचा था उसका आयतन निकाल लिया है। उसके बाद इसने कहा है संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल का आयतन भी ज्ञात करना है, तो ये भी निकालेंगे, कोई दिक्कत नहीं। तो यहां पर मैं आता हूं भाई किसमें, तो संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल यानी टोटल surface Area जो है, यानी कि ठोस का, एक मिनट, हाँ जी, ठोस का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल यानी टोटल Surface Area. अब ये कैसे निकाला जाएगा, ठीक है, तो इसके बारे में आपको बताऊं तो भाई जब ये एक बेलन के आकार का था, ठीक है, अब उसके अंदर से शंकु को हटा दिया गया, अब इसका शेप कैसा है, तो भाई इस साइड साइड है, नीचे है, और यहाँ पर भी, यानी इसको अगर पेंट में डुबो दोगे और निकालोगे तो पेंट में डुबो कर निकालने पर यहाँ पर कहाँ कहाँ पेंट लगेगा, तो इधर लगेगा, इधर लगेगा, नीचे लगेगा, और ये गड्ढा था तो गड्ढे में भी तो पूरा लग जाएगा, यानी शंकु के वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल में लग जाएगा, और साथ में बेलन के वक्र में लगेगा, और बेलन के नीचे आधार के नीचे भी लगेगा। भाई ये भी होगा, इतना ही होगा जब पूरे को डुबोएंगे तो। इस कंडीशन से इसका पृष्ठ क्षेत्रफल क्या आएगा, तो यहां पर हम लिखेंगे क्या, तो भाई शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल प्लस में बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, ठीक है, और प्लस में वृत्त का क्षेत्रफल जो नीचे वाला वृत्त है, ये चीज आ रहा है भाई, शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल और साथ में वृत्त का क्षेत्रफल ये आएगा। अब इनको अगर मैं सॉल्व करता हूं तो क्या आ रहा है, तो ये आएगा भाई पाई आर एल आएगा, ये आएगा भाई क्या टू पाई आर एच आएगा, और ये वाला आएगा पाई आर स्क्वायर आएगा। ठीक है भाई, ये चीज आ गई है। सब में से आर, पाई आर कॉमन ले लेते हैं भाई, पाई आर सब में से कॉमन आ रहा है, तो भाई हमने क्या किया, पाई आर को कॉमन ले लिया सब में से, ये बचा एल, ये बचा कितना भाई, पाई आर कॉमन लेंगे तो दो एच बचेगा और ये बचेगा सिर्फ आर बचेगा। अब यहाँ पर इसकी वैल्यूज डाल देते हैं भाई, ये सेंटीमीटर स्क्वायर में चल रहा है क्योंकि ये क्षेत्रफल है तो स्क्वायर में चलेगा ही चलेगा। तो भाई पाई तो ठीक है, आर का मान कितना था, तो आर के मान की हम बात करते हैं तो ये हमारे पास है और छः है भाई, आर का मान छः है, तो भाई आर का मान हमने छः रखा, और यहाँ पर एल जो था, एल हमारा निकला था दो रूट चौंतीस था, ठीक है, प्लस में दो एच है, एच का मान दस था, <coughs> आर का मान छः है, प्लस साथ में सेंटीमीटर स्क्वायर है, यानी इसको हम लिख सकते हैं पाई छः, और यहाँ पर कितना आएगा दो रूट चौंतीस प्लस में भाई दस दूनी बीस और छः कितना होता है, तो बीस छः छब्बीस होता है, तो छब्बीस लिख दिया हमने यहाँ पे, भाई ये छब्बीस आज गया और ये सेंटीमीटर स्क्वायर है।
ओके, तो यहाँ पर ये चीज आ चुका है, तो छः को अंदर भी गुना कर ही लेते हैं, कोई बात नहीं। तो छः को अंदर गुना करके पाई को अलग से रख लेंगे। तो भाई यहाँ पर हम लिख सकते हैं भाई छः को अंदर गुना किया तो बारह रूट चौंतीस आएगा, प्लस में छः चिक छत्तीस का छः हासिल तीन, छः दूनी बारह और तीन कितना होगा पंद्रह, एक सौ छप्पन आ रहा है, और साथ में पाई है और सेंटीमीटर स्क्वायर है। ये आंसर आ चुका है भाई क्या बारह रूट चौंतीस प्लस एक सौ छप्पन साथ में पाई सेंटीमीटर स्क्वायर, ये क्षेत्रफल आया है किसका, तो इसका संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल आया। तो देखो हमने क्या किया, हमने इसके राइट साइड मतलब कि बेलन का वक्र पृष्ठ, फिर इसका शंकु का वक्र पृष्ठ और फिर नीचे आधार में वृत्त की त्रिज्या, इन तीनों को जोड़ा तब जाके ये आंसर आया है वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का। डन। तो भाई आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि यहाँ पर हमने इसका आयतन ज्ञात कर लिया है और उसके साथ साथ इसका पृष्ठ क्षेत्रफल भी ज्ञात कर लिया है। ओके चलो भाई, तो इसके बाद ये मैं बता दूं, ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो आपको आना चाहिए, यानी इसके भी प्रैक्टिस करना अनिवार्य है। चलो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं अगला किस टाइप का क्वेश्चन है। हाँ जी, तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमें दे रखा है भाई, लकड़ी का एक खिलौना रॉकेट एक शंकु के आकार का है। भाई लकड़ी का एक खिलौना है जो कि एक रॉकेट के शेप का है, ठीक है। अब वो उसके अंदर देख पा रहे हैं ऊपर तो एक शंकु है, नीचे एक बेलन के आकार का लगा हुआ है, वही हम देख रहे हैं लकड़ी का खिलौना रॉकेट के शंकु के आकार का है जो कि एक बेलन पर अध्यारोपित है, ठीक है भाई। जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है, संपूर्ण रॉकेट की ऊंचाई, पूरे रॉकेट की ऊंचाई 26 सेंटीमीटर है, जबकि शंकुआकार भाग की ऊंचाई कितनी है तो 6 सेंटीमीटर है। शंकुआकार भाग के आधार का व्यास जो है वो 5 सेंटीमीटर है, यानी ये जो पूरा शंकु का व्यास है, पूरे की बात की जाए यहाँ से यहाँ तक का, ये कितना है, तो ये इसकी बात की जाए तो ये हमारा 5 सेंटीमीटर है, ठीक है। जैसे हम देख पा रहे हैं पूरा व्यास जो है वो 5 का है, ठीक है। और उसके बाद ये कह रखा है आ, बेलनाकार भाग का जो आधार का व्यास जो है वो 3 है, यानी हम देख पा रहे हैं इसके नीचे जुड़ा हुआ मतलब इतने में ये 3 सेंटीमीटर का आपको दे रखा है। डन, चलो ठीक है। यदि शंक्वाकार भाग का भाग पर नारंगी रंग किया गया किया जाना है और बेलन भाग पर पीला रंग किया जाना है तो प्रत्येक रंग द्वारा रॉकेट के रंगे जाने वाले भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। यानी कि देखो क्या है, इस ऊपर जो है वो नारंगी रंग है और नीचे जो है भाई कौन सा था भाई, बेलनाकार भाग पर पीला रंग है। भाई यहाँ पर हम देख पा रहे हैं नारंगी रंग है किस पे, शंकु पे, और पीला रंग जो है वो बेलन पर है, ठीक है। अब हमें बताना है दोनों का क्षेत्रफल कितना है जिस पर फिर रंगा किया रंग किया गया है। ओके, तो भाई इसमें देखते हैं भाई इसका रंग कैसे निकाला जाए, कैसे इसको रंग किया गया है। तो भाई इसके लिए सबसे पहले हम लिखते हैं भाई यहाँ पर हल, और इसमें देखते हैं भाई क्या क्या चीजें दे रखी है, पहले वो लिखते हैं। तो यहाँ पर हमने लिखा सबसे पहले कि भाई शंकु, शंकु की त्रिज्या जिसको हमने लिख लिया भाई आर, और ये आर कितना दे रखा है तो भाई पांच बटे में दो सेंटीमीटर, क्योंकि इसका व्यास दे रखा है पांच, भाई शंकु का व्यास पांच है तो त्रिज्या तो पांच बटे दो होगा। डन, चलो ठीक है। अब इसके बाद हम बात करें भाई पांच बटे दो, थोड़ा सा ढंग से लिख देता हूं, ये आ गया, ठीक है। उसके बाद भाई शंकु की ऊंचाई की बात की जाए, शंकु की ऊंचाई की बात की जाए जिसको हमने एच माना है, और ये एच कितना है हमारे पास, तो इस एच की बात करें तो भाई ये छह सेंटीमीटर है, ठीक है, ये आ गया भाई। ओके, अब उसके बाद क्या है, तो भाई हमें निकालना है इसका क्षेत्रफल। क्षेत्रफल के लिए इसकी तिर्यक ऊंचाई भी आवश्यक है, तो उसके लिए क्या करेंगे, तो उसके लिए हम लिखेंगे शंकु की तिर्यक ऊंचाई। तिर्यक ऊंचाई के लिए क्या आएगा, तो भाई ये एल आएगा, और जो कि होता है कितना, तो ये होता है आर स्क्वायर प्लस में एच का स्क्वायर होता है। डन। अब इसको करते हैं सॉल्व, कैसे होगा यहाँ पे, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं भाई एल का मान कितना आ रहा है, तो ये आएगा भाई आर स्क्वायर मतलब पाँच बटे दो का वर्ग होगा, यानी मैंने यहाँ पर रूट में लिख दिया इसको पच्चीस बटे में चार, भाई पाँच बटे दो का वर्ग पच्चीस बटे में चार होगा, और प्लस में एच का स्क्वायर मतलब छह का स्क्वायर आएगा जो कि आएगा छत्तीस, ठीक है। अब इसमें हमने इसको सॉल्व किया तो भाई एलसीएम तो आएगा चार, ये पच्चीस है, प्लस में चार को जब छत्तीस से गुना करेंगे तो छः चौक चौबीस का चार हासिल दो आ रहा है, और चार तिया बारह और दो चौदह, एक सौ चवालीस आ गया। इनको जब हमने जोड़ा तो ये आ रहा है कितना, ये आ रहा है भाई वन सिक्स नाइन बटे में चार है, और वन सिक्स नाइन एक सौ उनहत्तर किसका वर्ग होता है, तो ये होता है तेरह का, तो भाई ये लिखा हमने तेरह, और चार किसका वर्ग होता है, तो दो का, तो भाई दो आ गया, यानी एल का मान जो आ चुका है वो तेरह बटे दो आ गया। डन। तो यहां पर हमने देख लिया इसकी जो तिर्यक ऊंचाई ये वाली थी वो तेरह बटे दो है, तेरह बटे दो यानी कि भाग कर दूं तो भाई छह पॉइंट पांच है, भाई एल का मान आ गया, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई अब उसके बाद क्या है, तो उसके बाद हम लिखते हैं नेक्स्ट, और क्या दे रखा है, तो भाई बेलन की बात करते हैं। तो भाई बेलन की त्रिज्या, भाई बेलन की त्रिज्या की बात करा जाए तो ये हमें दे रखा है कितना, इसको छोटा आर मानते हैं, इसको बड़ा आर मान लेते हैं, और ये हमें दे रखा है भाई बेलन के लिए नीचे बीच वाला है, यानी कि तीन बटे में दो हो जाएगा ये त्रिज्या से। डन। और उसके बाद आएगा बेलन की ऊंचाई, भाई इसकी ऊंचाई कितनी है इसको भी देखना है, तो इसके ऊंचाई की बात की जाए तो ये कैपिटल एच आएगा हमारे पास, और जो कि हमारे पास कितना है, तो इसकी ऊंचाई देखो ऊंचाई कितनी है, टोटल छब्बीस है, ठीक है। इसमें से शंकु को हटाओगे तो बेलन का कितना आएगा, तो छः आएगा, तो हम इसको लिख सकते हैं छब्बीस माइनस छः, ठीक है, इतने सेंटीमीटर, और ये आ जाएगा हमारे पास बीस सेंटीमीटर। तो यहां पर हम देख पा रहे हैं ये जो बेलन है, बेलन की ऊंचाई जो आ रही है कितनी आ रही है भाई, बीस सेंटीमीटर आ चुकी है। डन, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई, तो यहां पर हमने देख लिया भाई बेलन की ऊंचाई कितनी है, बीस सेंटीमीटर है। ये बात तो यहां पर फिनिश होती है। उसके बाद भाई नेक्स्ट पे आते हैं, अगला क्या है, तो भाई अब हमें ज्ञात करने हैं इनके क्षेत्रफल, क्योंकि अब इनके डायमेंशन हम लिख चुके हैं, इनकी भुजाएं लिख चुके हैं, कौन कितने का है। ओके, अब इसमें हम देखते हैं भाई सबसे पहले हमें ज्ञात करना है क्या, प्रत्येक रंग के रॉकेट का रंग, प्रत्येक रंग का क्षेत्रफल, यानी पहले हम शंकु का क्षेत्रफल निकालेंगे और फिर जाके हम इस बेलन का क्षेत्रफल निकालेंगे। डन। तो भाई हम क्या करते हैं, पहले सीधे आते हैं नेक्स्ट पेज पर, और यहां पर मैंने लिखा शंकु का क्षेत्रफल, शंकु पर नारंगी रंग नारंगी रंग का क्षेत्रफल। भाई शंकु जो है उस पर नारंगी रंग जो है उसके क्षेत्रफल की बात करते हैं। तो भाई उसमें क्या है, तो भाई मैं पहले बात करूं तो ऊपर ऊपर ये लगेगा, ऐसे पूरे में, ऊपर पूरे में लगेगा, यानी उसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, यानी कि मैं कहूंगा शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल यानी सी एस आएगा, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा, तो भाई शंकु पर ही नीचे बेलन लगा हुआ है, भाई शंकु पर नीचे बेलन लगा हुआ है, तो नीचे जो है वो इतने एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा क्षेत्रफल, यानी कि ये वाले क्षेत्रफल में भी तो नारंगी रंग ही लगेगा। भाई ये क्या है, इसके नीचे का क्षेत्रफल है, ठीक है। तो नीचे जो एक्स्ट्रा जो लगा हुआ है, भाई शंकु में जो एक्स्ट्रा बना हुआ है, ठीक है, एक्स्ट्रा बना हुआ है वो यही वाला है, इसका क्षेत्रफल, यानी बड़े वृत्त में से छोटे वृत्त को घटाओगे तो ही आंसर आएगा। डन। तो हमने क्या किया इसके अंदर भाई, साथ में हम प्लस कर रहे हैं पाई आर स्क्वायर जो कि बड़ा वृत्त है, माइनस में पाई आर स्क्वायर जो कि छोटा वृत्त है। डन। इतना हम करेंगे तब जाके नारंगी रंग का क्षेत्रफल आएगा। और इसकी बात करें शंकु का क्षेत्रफल कितना होता है, तो ये होता है पाई आर एल प्लस में इधर पाई कॉमन ले लिया, पाई आर अभी तो ऐसे ही रहने देते हैं भाई, ये चीज आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर में, इसमें से कॉमन आ रहा है, सब में कॉमन आ रहा है पाई, और बच गया क्या आर एल प्लस में आर स्क्वायर प्लस में आर का स्क्वायर, सॉरी माइनस में आर का स्क्वायर, ठीक है भाई। पाई को रहने दिया भाई, आर के मान की बात करते हैं तो आर का मान कितना है यहाँ पर, तो भाई मैंने देखा आर का मान जो दे रखा है वो पाँच बटे दो है, तो यहाँ पर लिखा भाई पाँच बटे दो, ठीक है। एल का मान कितना है तो तेरह बटे दो है, प्लस में ये है पाँच बटे दो गुने में पाँच बटे दो है, माइनस में आर की बात करें तो भाई ये तीन बटे दो का वर्ग है, ठीक है भाई, ये चीज़ आ गया। अब इसको मैं सॉल्व करता हूँ तो सॉल्व करते ही क्या आ रहा है, तो पाई तो ठीक है भाई, ये कितना है दो दूनी चार है और नीचे पंद्रह पाँच को तेरह से गुना करेंगे तेरह पंचे पैंसठ आएगा, तो यहां पर हमने लिखा पैंसठ, पैंसठ बटे में दो प्लस में यहां देखा तो नीचे दो नहीं चार आएगा, नीचे दो दूनी चार है, इसमें भी नीचे दो दूनी चार है और ऊपर आ गया पच्चीस, और यहाँ की बात की जाए तीन तीन नौ बटे में चार आ रहा है। डन। इसके एलसीएम लेंगे तो एलसीएम लेते ही क्या आ रहा है हमारे पास, तो एलसीएम तो चार ही आ रहा है। यहाँ पैंसठ प्लस में पच्चीस माइनस में नौ आ रहा है, ठीक है भाई, ये आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर में चल रहा है हमारे पास। तो पैंसठ में पच्चीस जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तो ये आ जाएगा भाई नब्बे आ जाएगा, नब्बे में से नौ गया तो इक्यासी आ जाएगा। तो हम इसको लिख सकते हैं कितना, इक्यासी बटे में चार पाई सेंटीमीटर स्क्वायर। डन भाई, ये चीज आ गया इसका भाई, क्या आ गया इक्यासी बटे में चार पाई सेंटीमीटर स्क्वायर ये आ चुका है, और ये इसका आंसर आ गया है कि नारंगी रंग का क्षेत्रफल ये आ चुका है। ओके, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई, अब उसके बाद नेक्स्ट क्या है, तो नेक्स्ट नीचे बेलन है, बेलन के आकार जो है उसका हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर इसके बाद लिखता हूँ। तो भाई इसके लिए हम आते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। यहाँ पर लिखा हमने बेलन जो है, बेलन पर पीले रंग का क्षेत्रफल। तो भाई बेलन की बात करें, बेलन पर पीले रंग का क्षेत्रफल कहां पर होगा? तो भाई एक तो इसके साइड साइड में पेंट होगा और नीचे भी पेंट हो जाएगा, भाई नीचे भी तो खाली है वो भी पेंट होगा। तो भाई ये साइड साइड में और नीचे, यानी कि वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल और नीचे जो वृत्त है उसको जोड़ा जाएगा। डन। तो यहां पर हम क्या लिख रहे हैं, तो भाई यहां पर हम लिखेंगे बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल प्लस में वृत्त का क्षेत्रफल जो कि आएगा पाई आर स्क्वायर। भाई बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है? तो भाई टू पाई आर एच होता है और ये भाई पाई आर स्क्वायर है, ठीक है। अब इसको हम देखेंगे, सॉल्व करेंगे तो दो, पहले तो पाई को बाहर ले लेते हैं, पाई को कॉमन ले लिया, दो आर एच बचा प्लस में आर का स्क्वायर है, और यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे पाई तो ठीक है, दो तो ठीक सेम वही। आर की बात करें तो आर हमारे पास कितना है, तो भाई आर पाँच बटे दो है, तो इसको लिखा भाई पाँच बटे दो आ जाएगा। अच्छा एक मिनट, ये हमारा क्या है, बेलन का आर है, तो बेलन का आर कैपिटल वाला था, भाई बेलन का आर जो है वो कैपिटल वाला है, हम देख पा रहे हैं भाई कहाँ पर लिखा हुआ है, भाई बेलन का आर कैपिटल वाला है। डन। और ये कितना है, तीन बटे दो है, तो हम इसको लिखेंगे कि आर का मान है तीन बटे दो और एच के मान की बात की जाए तो ये बीस है, और प्लस में हमारे पास, अच्छा एच भी हम कहेंगे तो एच भी बड़ा वाला है भाई, इसमें उल्टा फुल्टा नहीं करना क्योंकि यहाँ पर देख लो भाई एच का मान भी बड़ा वाला है, और छोटे एच की बात करें तो वो यहाँ पर है, ओके वो शंकु का है, फिलहाल हम बेलन निकाल रहे हैं, तो कैपिटल एच आएगा जो कि बीस है। इस आर की बात करें तो ये तीन बटे दो गुने में तीन बटे दो आ रहा है, ओके भाई ये आ गया हमारे पास। अब हम इसको देखेंगे, ये पाई है, दो से दो कट गया, बीस तिया साठ आ जाएगा, और यहाँ पर कितना आ रहा है, तीन तिया नौ बटे में चार आ गया, ठीक है भाई। इसको जब हम भाग करते हैं भाई, चार से जब मैं भाग करता हूँ चार दूनी आठ, मतलब दो पॉइंट दो पाँच आएगा। अब इसको इसमें जोड़ेंगे तो बासठ दशमलव दो पाँच, ठीक है, और पाई सेंटीमीटर स्क्वायर, भाई ये इसका आंसर कंप्लीट होता है। ओके, तो यहां पर हमने देखा जो पीले रंग का क्षेत्रफल है वो इतना है, और उससे पहले हमने देखा क्या, तो भाई जो नारंगी रंग का क्षेत्रफल था वो इतना है, और उसके पहले भाई ये क्वेश्चन था, इसका हम क्वेश्चन का कंप्लीट आंसर निकाल चुके हैं। डन। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ओके, और उसके बाद इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और उसके बाद भाई इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होता है। और फिर आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं भाई अगला किस टाइप का क्वेश्चन है और कैसे उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व करने वाले हैं। ओके, चलो मैं इसको इरेज कर देता हूं और मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है प्रश्न नंबर 28 और 28वें क्वेश्चन में मयंक जी कुछ कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं भाई मयंक जी? मयंक ने अपने बगीचे के लिए एक पक्षी स्नानघर यानी बर्ड बाथ, यानी इसमें क्या कर रहे हैं, ये एक ऐसा बर्ड बाथ बनाया है जिसके अंदर आप देख पा रहे हो ऊपर ये अर्धगोले का आकार का, इसमें पानी भरा रहेगा, पक्षी आएगी नहाएगी और चली जाएगी। भाई इस तरह का बर्ड बाथ बनाया गया है, यानी पक्षी स्नानघर बनाया गया है, ठीक है। और भाई ये क्या है बनाया जिसका आकार एक खोखले बेलन जैसा है, मतलब ये जो है वो एक खोखले बेलन के आकार का है। चलो भाई, और जिसके एक सिरे पर अर्धगोलाकार बर्तन बना हुआ है, जैसे कि आप देख पा रहे हो ऊपर ये अर्धगोलाकार बर्तन एक बना हुआ है और साइड साइड में खोखला बेलन है। डन, चलो ठीक है। अब इसमें कहा गया बेलन की ऊंचाई एक दशमलव चार पांच मीटर है, ठीक है, यानी ये बेलन की हाइट जो है, सिलेंडर की हाइट 1.45 मीटर है। डन, चलो ठीक है। उसके बाद क्या रखा है, इसकी त्रिज्या जो है, इसका जो रेडियस है, त्रिज्या जो है वो 30 सेंटीमीटर दे रखा है, ठीक है। इस पक्षी स्नानघर का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करना है, यानी कि ये जो हमें दिख रहा है इसका संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल चाहिए। अब देखो क्या है, इसके संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल की बात करें तो क्या क्या चीजें आएगी यहाँ पे। तो यहां पर आएगा एक तो बेलन का वक्र पृष्ठ आएगा, डन। ऊपर से ऊपर की कटोरी जैसी जो है उसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल आएगा, उन दोनों को जोड़ोगे तब जाके इसका संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल आएगा। तो यही चीज हम यहाँ करने वाले हैं। उसके लिए सबसे पहले हमने लिखा हल, एक मिनट, हम्म, यहां लिखा हल, और हल के अंदर सबसे पहले हम लिखते हैं बेलन की त्रिज्या, या बेलन और अर्धगोला दोनों ही हैं, तो बेलन और साथ में लिख दिया अर्धगोला, अर्धगोले की त्रिज्या, भाई दोनों की त्रिज्या तो सेम ही है, तो हमने लिख दिया दोनों की त्रिज्या जो है, जिसको हमने आर मान लिया, और ये हमें दे रखा है 30 सेंटीमीटर। डन, कोई दिक्कत नहीं है भाई। बेलन की त्रिज्या भी वही है और अर्धगोले की त्रिज्या भी वही है, दोनों की सेम है, तो दोनों को लिखा 30 सेंटीमीटर। ओके, अब उसके बाद क्या है, तो भाई बेलन की ऊंचाई, भाई यहां पर लिखता हूं मैं, बेलन जो है की ऊंचाई जो है इसकी हमने बात की तो ये आएगा h, और ये हमें दे रखा है कितना, तो 1.45 मीटर, 1.45 मीटर है, जिसे हम कह सकते हैं 145 सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं। भाई 100 से गुना करोगे सेंटीमीटर में आ जाएगा, तो हमने इसे सेंटीमीटर में कर दिया। डन, चलो ठीक है। अब हमें चाहिए क्या, तो हमें चाहिए भाई स्नान घर, पक्षी स्नान घर जो है, तो हम इसमें लिखते हैं भाई पक्षी स्नान घर, भाई पक्षी स्नान घर का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल यानी टोटल surface एरिया, भाई इसका क्या आएगा, तो इसकी बात करें तो इसके लिए दो चीजें जुड़ रही है, और क्या, तो भाई बेलन का वक्र पृष्ठ, बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल जिसे हम कहते हैं सी एस ए, और साथ में अर्धगोला जो हमारे पास है, अर्धगोले का वक्र पृष्ठ, भाई इसका भी वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल चाहिए। डन। अब इसके फॉर्मूले को लिखते हैं तो इसका फॉर्मूला होता है टू पाई आर एच होता है, और इसके फॉर्मूले की बात करें तो ये दो पाई आर स्क्वायर होता है। भाई इनको जोड़ोगे और सीधे आंसर आएगा, कोई दिक्कत नहीं। सेंटीमीटर में है तो ये चीज पूरी आएगी किसमें, तो सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगी। डन। कुछ कॉमन आ रहा है क्या, तो भाई बिल्कुल आ रहा है कॉमन। दो पाई आर दोनों के अंदर है, वो कॉमन लेके हम बाहर कर लेते हैं। तो हमने इसको करा भाई टू पाई आर को बाहर ले लिया और अंदर बचा सिर्फ एच और ये बचा आर। भाई यहां देख सकते हो भाई कॉमन लेने का मतलब जो चीज सेम है उसको बाहर कर दो। भाई दो सेम था बाहर लिया है, पाई सेम था बाहर आ गया, एक आर यहां पर है, एक आर यहां पर भी बाहर ले लिया, बचा एक एच और इसका एक आर बच गया। डन। इतने सेंटीमीटर स्क्वायर चल रहा है।
और जो कि क्षेत्रफल है इसका, ए से डिनोट कर रहे हैं क्षेत्रफल को। ओके, अब भाई इसको करते हैं नेक्स्ट पेज पर सॉल्व। ये चीज भाई नेक्स्ट पेज पर सॉल्व करेंगे तो यहां पर हम देख पा रहे हैं भाई क्या चीज, हम्म भाई नेक्स्ट पेज की बात करें तो क्षेत्रफल जो चल रहा था हमारा उसमें हमने लिखा दो पाई आर, तो दो तो ठीक है, पाई का मान क्या होता है बाईस बटे सात होता है। आर के मान की बात करें तो भाई क्या है, तो आर का मान तीस है, तो ये भी तीस लिखा। और ब्रैकेट में क्या है, तो ब्रैकेट में हमारे पास आर प्लस में एच है या फिर एच प्लस में आर, तो एच है एक सौ पैंतालीस प्लस में तीस, भाई ये चीज़ आ गया, डन। इसको जब हमने सॉल्व किया तो भाई कितना आ रहा है, बाईस दूनी चौवालीस गुने में तीस है, बटे में सात है, और इसको गुना किया तो चार तीन सात मतलब एक सौ पिचहत्तर आ गया, डन, ये चीज़ आ चुका है। अब हम देखते हैं क्या ये कट रहा है, तो भाई इसको काटा हमने तो सात दूनी चौदह और सात पंचे पैंतीस, भाई बिल्कुल कट गया, पच्चीस पर कट गया। अब यहाँ पर गुना किया हमने तो चार तिया बारह का दो, वहां से ले चार तिया बारह एक तेरह, ये आ गया तेरह सौ बीस प्लस में, सॉरी गुने में पच्चीस है भाई, गुने में पच्चीस, भाई ये चीज़ आ गया, डन। अब इसको जब हम गुना करेंगे तो पच्चीस जीरो जीरो है, पच्चीस दूनी पचास का जीरो हासिल पाँच आ रहा है। अब पच्चीस तिया पिचहत्तर और पाँच कितना होता है तो अस्सी, अस्सी का जीरो हासिल आठ, पच्चीस से कम पच्चीस और पच्चीस और आठ कितना होता है तो भाई तैंतीस होता है, तो यहाँ लिख दिया तैंतीस। तो हम देख पा रहे हैं यहाँ पर ये कितना गया तैंतीस सौ सेंटीमीटर स्क्वायर जो है ये क्षेत्रफल आ गया है किसका, तो इस पूरे स्नान घर का क्षेत्रफल कितना आ गया भाई तैंतीस सौ हजार सेंटीमीटर स्क्वायर, डन। ये तो आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर में। अगर आप इसको मीटर में कन्वर्ट करना चाहते हो, यानी इसका आंसर अगर मीटर में, देखो ये भी आंसर ठीक है, अगर मीटर में कन्वर्ट करके लिखना चाहें तो इसी को हम लिख सकते हैं भाई तैंतीस हजार जो है हमारे पास, इसको भाग कर दोगे क्या, देखो सेंटीमीटर दो बार है तो दो बार मीटर कन्वर्ट करने के लिए सौ से दो बार भाग करना पड़ेगा, तब जाके ये मीटर स्क्वायर आएगा। अब इसको मैं भाग करता हूं तो दो जीरो से दो जीरो कट गया, इस दो जीरो से दो के बाद पॉइंट आएगा, यानी तीन पॉइंट तीन मीटर स्क्वायर। आप ये भी आंसर लिख सकते हो, ये भी लिख सकते हो, डन। तो इसका आंसर ये तीन पॉइंट तीन मीटर स्क्वायर हो गया, चाहे ये हो गया, तो हम इसी को लिखते हैं, कोई दिक्कत नहीं, हम क्यों ही चेंज करें। क्वेश्चन में अगर कहेगा कि मीटर में निकालना है तो निकालेंगे, नहीं कह रहा तो हम सेंटीमीटर में छोड़ देंगे, कोई दिक्कत नहीं। ओके, तो आप यहीं पर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आंसर कंप्लीट होता है और मैं इसको इरेज करता हूँ, आप इसको ही रखना। ओके, तो ये क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होता है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो आपको आना चाहिए। और उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं भाई अगला किस टाइप का क्वेश्चन है और कैसे उसे बड़े आराम से हम सॉल्व करेंगे। ओके, चलो भाई मैं करता हूं इसे इरेज। ओके, तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो अगला हमें दे रखा है उनतीसवां प्रश्न, और ये क्या कहता है, तो भाई ये कह रहा है एक गोलाकार कांच के बर्तन की गर्दन की गर्दन बेलनाकार की है। भाई गोलाकार कांच है, उसकी गर्दन जो है बेलनाकार की है, यानी वो एक सुराही की तरह है, यानी मैं बताऊं कि वो कुछ इस आकार का होगा। भाई ये मैंने ऐसा कुछ बनाया, ठीक है, और यहाँ पर इसकी गर्दन बना दी है और ये गर्दन कुछ ऐसी हो गई है। डन, नीचे एक गोला आ गया, ऊपर ये गर्दन आ गई है। डन, ठीक है। अब इसने ये कहा है जिसकी लंबाई, जो गर्दन जो इसकी इसकी लंबाई जो है वो आठ सेंटीमीटर है, यानी मैं कह सकता हूं ये आठ सेंटीमीटर का हो गया है। और व्यास जो इसका दो सेंटीमीटर है, यानी मैंने लिखा दो सेंटीमीटर जो कि इसका व्यास है। डन भाई, दो सेंटीमीटर है, ठीक है भाई। अब इसने कहा है कि जबकि इस गोलाकार भाग का व्यास जो है वो 8.4 है, यानी मैं कह सकता हूं ये केंद्र लिया और ये भाई इसका व्यास 8.4 है तो त्रिज्या कितनी होगी, तो 4.2 होगी। डन, कितनी आ रही है, 4.2 होगी। ओके, अब भाई इसके बाद है इसमें भरे जा सकने वाले पानी की मात्रा माप कर, मतलब इसके अंदर कितना कितना पानी भरा जा सकना है, तो वही कह रहा है कि भाई इसमें भरे जा सकने वाले पानी की मात्रा माप कर एक बच्चे ने यह ज्ञात किया कि इस बर्तन का आयतन जो है वो 345 सेंटीमीटर क्यूब है। यानी एक बच्चे ने इसका आयतन ज्ञात किया जो कि 345 सेंटीमीटर क्यूब है। डन, जांच करें कि उस बच्चे का उत्तर सत्य है, यानी हमें चेक करना है क्या उस बच्चे ने सही सही आंसर निकाला है, यानी हमें इसका पूरे का आयतन निकालना है और यहां पर वेरीफाई करना है कि क्या ये सही है। उसके बाद कह रहा है यह मानते हुए कि उपरोक्त माप आंतरिक माप है तथा मतलब ऊपर जो माप दिया हुआ वो आंतरिक माप अंदर वाले मापों के अनुसार है। ओके, और पाई का मान हमें यूज करना है तीन दशमलव एक चार। डन, चलो भाई सॉल्व करते हैं इसको कि भाई क्या आ रहा है आंसर। यहां हमने लिखा हल, और इस हल में भाई लिखा सबसे पहले भाई गोले की त्रिज्या, भाई यहां पर लिख दिया गोले की त्रिज्या। तो गोले की त्रिज्या की बात की जाए तो ये आर आएगा और ये आर हमारा कितना है, इसको कैपिटल आर लेते हैं क्योंकि ये बड़ा आर है। तो ये बड़े आर की बात करें तो ये आर है कितना, चार पॉइंट में दो सेंटीमीटर, ठीक है भाई। उसके बाद आएगा भाई बेलन जो है, तो हम इसमें लिखेंगे बेलन, बेलन की त्रिज्या। तो बेलन की त्रिज्या की बात की जाए तो इसको छोटा आर कहेंगे और ये आर हमें कितना दे रखा है, तो ये दे रखा है भाई देखो क्या चीज़ है, इसका व्यास है दो सेंटीमीटर, तो त्रिज्या कितना होगा, तो एक ही सेंटीमीटर होगा। तो हमने यहां पर लिखा ये एक सेंटीमीटर आ गया, ठीक है। उसके बाद बेलन की ऊंचाई, भाई ऊंचाई की बात करते हैं, भाई बेलन की ऊंचाई की बात करें तो इसको हमने एच ले लिया और एच कितना होगा, तो ये एच हमें दे रखा है आठ सेंटीमीटर, ठीक है भाई। अब हमें करना है क्या, तो भाई ये जो गोलाकार गोलाकार कांच का बर्तन है इसकी इसका आयतन हम देखेंगे। तो भाई इसमें देखेंगे बर्तन का आयतन, सीधे हम शॉर्टकट में लिखेंगे बर्तन का आयतन का आयतन। देखो इसके आयतन के लिए हमें दो चीजों को जोड़ना है, गोले का आयतन और बेलन का आयतन, दोनों को जोड़ देना आ जाएगा। यानी मैंने यहां पर लिखा भाई गोले का आयतन का आयतन प्लस में क्या है, तो बर्तन का आयतन।
भाई गोला और बर्तन जो है इन दोनों के आयतन के, सॉरी बर्तन नहीं, बर्तन नहीं आएगा, बर्तन की जगह क्या आएगा भाई? भाई एक तो है गोले का आयतन और साथ में बेलन का आयतन है, बर्तन नहीं है बेलन है। चलो भाई बेलन का आयतन इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो गोले का आयतन क्या होता है, तो भाई ये होता है हमारा four by three, four by three नहीं, हाँ सही है, पाई आर क्यूब भाई ये होता है। और बेलन की बात करें तो ये कितना होता है, तो भाई पाई आर स्क्वायर एच होता है, भाई ये इसका आयतन होता है, ठीक है। ये पूरा क्या होता है, पूरे बर्तन का आयतन, मतलब मैंने we denote किया और वी से हम इसको दर्शा रहे हैं। यहां पर देखा भाई वी बराबर में क्या कुछ कॉमन आ रहा है इसमें, तो भाई पाई कॉमन आ रहा है, ठीक है। तो हमने यहां पर पाई को कॉमन ले लिया और हमारे पास बच गया क्या, चार बटे में तीन आर का क्यूब प्लस में आर स्क्वायर एच, भाई ये चीज़ है। इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो पाई का मान जैसा कि क्वेश्चन में कहा है तीन पॉइंट एक चार लेना है, यानी कि हम लिखेंगे यहां पर तीन पॉइंट एक चार। यहां पर चार बटे तीन ठीक है, इस बड़े आर की बात करें तो चार पॉइंट दो है, तो इसको हमने किया भाई चार पॉइंट दो गुने चार पॉइंट दो गुने में चार पॉइंट दो, ठीक है। प्लस में भाई क्या आ रहा है, तो आर का स्क्वायर, आर कितना है एक है, तो भाई एक का स्क्वायर आएगा, यानी एक गुने में एक आएगा, और गुने में क्या आ रहा है एच, एच कितना है आठ, तो भाई आठ लिख दिया, डन। ये चीज आ गई हमारे पास। अब देखते हैं क्या कुछ कट रहा है, तो कटने की बात करें तो यहां से ये कट जाएगा तीन एकम तीन, तीन चौक बारह, यानी वन पॉइंट फोर आ रहा है। ओके, अब इसको हम गुना करते हैं तो कितना आएगा, तो भाई यहां पर लिखा तीन पॉइंट एक चार है, ठीक है, और चौदह चौके छप्पन मतलब फाइव पॉइंट सिक्स आ रहा है। ओके, अब इस बयालीस को बयालीस से गुना करेंगे, यानी बयालीस का वर्ग कितना होगा, तो बयालीस के वर्ग की बात की जाए तो भाई पच्चीस में से आठ गया कितना बचा, तो पच्चीस में से आठ जाएगा तो सत्रह बचेगा। तो हम यहाँ पर देखेंगे भाई पच्चीस में से आठ गया सत्रह, हाँ ठीक है, सत्रह और चौंसठ आ गया, भाई ये चीज़ आ जाएगा, और जो कि पॉइंट में कर दिया मैंने यहाँ पे, ठीक है भाई ये आ गया हमारे पास सत्रह चौंसठ, यानी कि इसका जब वर्ग करोगे ना चार पॉइंट दो और चार पॉइंट दो का, तो ये सत्रह पॉइंट छः चार आएगा। ओके, करके देख लेना, एक शॉर्टकट ट्रिक है वो मैंने कई बार बता रखी है, और इस बार आपको खुद सो सर्च करना है कि भाई हम मैंने कहाँ कहाँ बता रखा है, यानी इस पर तो एक अलग से वीडियो बना रखी है कि किस तरीके से इसका वर्ग ज्ञात किया जाता है। ओके, उसके बाद क्या चाहिए भाई आठ एकम आठ, भाई ये आ गया, ठीक है, ये चीज़ आ गया। अब इसको हम सॉल्व करते हैं, सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, तो भाई इसको मैं नेक्स्ट पेज पर ले आता हूं जिसमें हम लिख सकते हैं भाई क्या, तो यहाँ पर v बराबर में आएगा तीन पॉइंट एक चार और ब्रैकेट में हमारे पास क्या है पाँच पॉइंट छः को सत्रह पॉइंट छः चार से, सत्रह पॉइंट छः चार को पाँच पॉइंट छः से गुना करना है, तो कितना आएगा भाई छः चौक चौबीस का चार हासिल दो, छः चिक छत्तीस सैंतीस अड़तीस का आठ हासिल तीन, और छः सत्ते बयालीस तैंतालीस चवालीस पैंतालीस का पाँच हासिल चार, और छः कम छः चार दस, भाई आ गया। पाँच से करें पाँच चौक बीस का जीरो हासिल दो आएगा, और छः पंचे तीस और दो बत्तीस का दो हासिल तीन आएगा, और भाई सात पच्चे पैंतीस छत्तीस सैंतीस अड़तीस का आठ हासिल तीन आएगा, और भाई पाँच एकम पाँच तीन आठ आएगा, ठीक है, चार आठ सात आठ नौ भाई ये आ गया। दो और तीन के बाद पॉइंट है, तीन के बाद पॉइंट लगाया, यानी अंठानवे दशमलव सात आठ चार आ रहा है, यानी मैंने यहाँ पर लिखा अंठानवे दशमलव सात आठ चार है, और प्लस में भाई प्लस में कितना है, प्लस में आठ है हमारे पास, तो हम इसको देखेंगे भाई प्लस में यहाँ पर आठ आ गया, इतने सेंटीमीटर क्यूब चल रहा है। अब भाई इसको देख पा रहे हैं तीन पॉइंट एक चार है और यहाँ जोड़ा तो आठ आठ सोलह यानी एक सौ छः दशमलव सात आठ चार है, ठीक है भाई। इसको गुणा करेंगे, अब गुणा करेंगे तो कितना आएगा, तो भाई यहाँ पर हम इसको गुणा कर लेते हैं। अच्छा एक चीज़ याद रखना, जब भी आपको दिख जाए पॉइंट के बाद बहुत ज़्यादा नंबर दिख जाए तो आप बस दो तक ले लो, यानी हम इसमें इसको यहाँ तक भी ले लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इतना भी ले लेंगे कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तब ये अप्रॉक्स में आंसर आएगा। इसको जब इससे मैं गुना करता हूं तो यहाँ हम देख पा रहे हैं one zero six seven eight को तीन पॉइंट एक चार से गुना करेंगे। अब भाई आठ चौक बत्तीस का दो हासिल तीन, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस और तीन कितना होगा, तो भाई अट्ठाईस और तीन आएगा इकतीस का एक हासिल तीन आ जाएगा। और भाई छः चौक चौबीस और तीन कितना होगा, चौबीस तीन सत्ताईस होगा, हासिल दो आ जाएगा। और चार जीरो जीरो और ये दो ही आएगा और चार एकम चार आएगा। अब भाई उसके बाद नेक्स्ट क्या है, एक से करेंगे तो भाई आठ सात छः जीरो एक आएगा, और तीन से करेंगे तो आठ तीन चौबीस का चार हासिल दो, सात तीन इक्कीस बाईस तेईस का तीन हासिल दो, और भाई छः तिया अट्ठारह, अट्ठारह और दो बीस का जीरो हासिल दो, और तीन जीरो जीरो यानी दो आएगा, तीन एकम तीन आएगा। और अब देख पा रहे हैं तो दो नौ सात सात चौदह चार अट्ठारह का आठ हासिल एक आएगा, और छः चार दस दो बारह का दो हासिल एक आएगा, और ये पाँच आएगा, और ये तीन आएगा, और ये तीन आएगा, भाई इतना आ गया। और पॉइंट की बात करें तो दो दो चार, भाई यहाँ पॉइंट था यहाँ पॉइंट था, मतलब पीछे से चार पर यहाँ पॉइंट कर देंगे, यानी ये आ रहा है हमारा कितना, तो ये आ रहा है भाई तीन सौ पैंतीस दशमलव दो आठ नौ, ठीक है, इतने सेंटीमीटर क्यूब चल रहा है भाई। यानी इसका जो आयतन आया है कितना आया, 345 ने निकाला था लेकिन वो तो नहीं आ रखा भाई, आया कितना है तो इसका आयतन आयतन आया 335.289 सेंटीमीटर क्यूब, ये अप्रॉक्स में आ गया हमारा। ओके, तो भाई यहाँ पर ये चीजें आ गई है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि भाई इतना तो कंप्लीट हुआ है। उसके बाद क्या कह रहे हैं, उसके बाद ये कह रहा है कि भाई आ, आ, भाई जांचना था और जांच हमने लिया है, तो यहाँ पर भाई बिल्कुल लिख देते हैं सीधे, तब बच्चे का, जैसे कि हम देख पा रहे हैं बच्चे को, बच्चे का जो हमारे पास क्या कहते हैं, बच्चे ने यह ज्ञात किया, बच्चे का उत्तर जो है सही नहीं है, या फिर सीधे लिखेंगे गलत है, ठीक है। यहां पर लिखेंगे बर्तन का आयतन कितना होगा, बर्तन का आयतन जो है ये आ गया हमारे पास तीन सौ पैंतीस दशमलव दो आठ नौ सेंटीमीटर क्यूब। डन। तो ये इसका आंसर आता है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका भी स्क्रीनशॉट लेते हो। क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है और फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं भाई अगला किस टाइप का क्वेश्चन है और कैसे उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व करेंगे। ओके चलो भाई तो करते हैं इसको इरेज। ओके तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है प्रश्न नंबर तीस और तीसवें क्वेश्चन में हम यहाँ देखते हैं तो ये क्या कह रहा है, तो भाई ये कह रहा है कि एक सात सेंटीमीटर भुजा वाले घनाकार, देखो घनाकार क्या होता है, जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब बराबर होती है उसे घनाकार कहा जाता है। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं इसकी चौड़ाई सात, ऊंचाई सात और लंबाई सात, सब कुछ साथ ही है, ठीक है। तो ये घन के आकार का एक बॉक्स है, डन। अब इसने ये कहा है घनाकार ब्लॉक के ऊपर एक अर्धगोला आरोपित है, तो ये अर्धगोला जो है इसके ऊपर आरोपित है, ऊपर रखा हुआ है, डन। भाई उल्टी सी कटोरी रखी हुई है, इस तरह समझ लो। चलो भाई अब इसने कहा अर्धगोले का अधिकतम व्यास ज्ञात कीजिए। भाई अर्धगोले का अधिकतम व्यास क्या होगा, तो भाई जितनी इसमें जगह होगी उतनी ही व्यास होगा। भाई इसमें जगह कितनी है, सात सेंटीमीटर की जगह है, तो इसका व्यास भी सात ही होगा। तो यहां तक तो हो जाएगा कि अधिकतम व्यास इसका हो जाएगा सात सेंटीमीटर, ठीक है। इस प्रकार बने ठोस का पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, मतलब अब जो आपके सामने दिख रहा है इस पूरे का पृष्ठ क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। तो भाई इसको पूरे को निकालते हैं कि क्या है। तो यहां पर सबसे पहले हमने लिखा हल, और उसमें हम लिखेंगे पहले कि भाई घन, घनाकार ब्लॉक जो है हमारे पास, तो यहां पर लिखा घनाकार जो ब्लॉक है, हम्म, घनाकार ब्लॉक की ऊंचाई जो है, ऊंचाई या फिर एक भुजा की भुजा, तो इसको मैंने ए माना है और ए हमें कितना दे रखा है, सात सेंटीमीटर। चलो ठीक है। उसके बाद क्या है भाई अर्धगोला जो हमारे पास, तो यहां हम लिखेंगे अर्धगोला की अधिकतम व्यास, अधिकतम व्यास जो है तो ये कितना होगा, तो भाई व्यास की बात करें तो व्यास तो हम त्रिज्या ही लिख लेते हैं, भाई व्यास क्यों लिखे, त्रिज्या लिख लेते हैं। तो भाई त्रिज्या की बात करें तो भाई आर है और व्यास हम कहें तो व्यास तो पूरा सात का ही आएगा, भाई अधिकतम व्यास पूरा सात आएगा। त्रिज्या की बात करें तो उसका आधा हो जाएगा, आधा कितना होगा तो सात बटे दो, तो हमने यहां पर लिखा सात बटे दो, भाई आ गया हमारे पास, डन। अब क्वेश्चन में कहा है इस प्रकार बने ठोस का पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो भाई यहां पर हम क्या कहेंगे, भाई लिख देते हैं ठोस का, ठोस का पृष्ठ क्षेत्रफल यानी Surface Area, ओके। और ये कितना आएगा, तो इसके लिए सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, घन का क्षेत्रफल होगा, और घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होता है, तो ये होता है सिक्स ए स्क्वायर होता है।
चलो ठीक है। अब देखो घन का जो पूरा क्षेत्रफल है सिक्स ए स्क्वायर है, इसका मतलब क्या है छः ओ छः के छः इसकी जो सरफेस है उन सबको जोड़ा गया है। लेकिन आप देख रहे हो इसके ऊपर वाला जो सरफेस है उस पर तो अर्धगोला रखा हुआ है। अर्धगोला रखने से तात्पर्य यह है कि भाई ये वाला तो ढक गया क्षेत्रफल, भाई ये इतना क्षेत्रफल ढक गया कौन सी एक भुजा का, मतलब एक जो सरफेस है उसका, ठीक है ना, एक सतह का ये गोल सरफेस तो ढक गया है जो कि ऊपर कटोरी की वजह से ढक गया है। डन। अब अगर वो ढक गया तो ये क्षेत्रफल तो इसके बाहर में नहीं आ रहा, ठीक है, इसके बाहर में इसकी जगह पूरा कटोरी आ गया है, तो ये वाला क्षेत्रफल तो नहीं आएगा, यानी कि हम इसमें माइनस करेंगे पाई आर स्क्वायर, ठीक है। लेकिन वो एरिया घट गया है, लेकिन उसके ऊपर एक कटोरी आ गया और कटोरी का ये पूरा बाहर वाला क्षेत्रफल आ गया है, यानी कि कटोरी का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल आ चुका है। यानी कि मैं इसको लिख सकता हूं कि भाई टू पाई आर स्क्वायर, भाई कटोरी का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल आएगा, ये जुड़ेगा। डन। अब भाई इसको मैं सॉल्व करता हूं तो भाई सिक्स ए स्क्वायर तो ठीक, भाई माइनस पाई आर स्क्वायर और प्लस में दो पाई, देखो एक पाई आर स्क्वायर है, ये दो पाई आर स्क्वायर है, दो में से एक गया तो प्लस का एक बचेगा, तो हम यहाँ पर लिखेंगे प्लस में पाई आर स्क्वायर आ गया। डन। अब इसमें इसकी वैल्यूज को रखते हैं तो वैल्यूज कितनी है, तो छः तो ठीक है। ए की बात करें तो ए कितना है हमारे पास, तो ए को हमने देखा तो भाई भुजा सात दे रखी है, तो सात गुने में सात कर दिया, प्लस में पाई है बाईस बटे सात है, और आर की बात करें तो कितना है, तो सात बटे दो गुने में सात बटे दो आएगा। <coughs> चलो भाई ठीक है, अब देखते हैं कुछ कट रहा है क्या, तो भाई काटते हैं यहाँ पर, तो ये सात से सात कट गया, दो से काटा तो ये ग्यारह हो गया, और यहाँ पर सत सत उनचास, उनचास को छः से गुना करेंगे तो छः पंचे तीस आएगा, और तीस के हिसाब से करें तो दो सौ चौरानवे आ रहा है भैया आएगा, छः निम चौवन और, और उसके बाद छः चौक चौबीस और चौबीस पाँच इतना आ गया, उनतीस आ गया, बिल्कुल ठीक। भाई इसको सत सत उनचास, उनचास को सात छः से गुना किया तो दो सौ चौरानवे आ रहा है। यहाँ देखते हैं तो ग्यारह सत्तर सतहत्तर है भाई, सेवेंटी सेवन बटे में दो आ गया भाई, इतना आ गया है सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया है। डन। और ये क्या है, क्षेत्रफल है, यानी कि ए के साथ चल रहे हैं, ये क्षेत्रफल जो हमारे पास चल रहा है ए है, ठीक है। अब इसी को मैं साइड में यहाँ पर लिखता हूँ, क्षेत्रफल जो ए है वो कितना आ गया है, तो इसको हम जोड़ेंगे कैसे, तो इसको पहले भाग किया, तो भाग करेंगे तो क्या आएगा, अड़तीस पॉइंट पाँच आएगा। कितना भाई, दो से भाग करते हैं अड़तीस दूनी छिहत्तर होता है, तो अड़तीस पॉइंट पाँच आ रहा है, यानी कि मैंने लिखा दो सौ चौरानवे प्लस में अड़तीस पॉइंट पाँच, ठीक है, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। अब भाई देखो क्या है भाई, यहाँ पर हमारे पास है दो सौ चौरानवे और है अड़तीस पॉइंट में पाँच, इसको हम जोड़ेंगे तो भाई ये आएगा पाँच और ये आएगा कितना भाई, तो भाई आठ चार बारह का दो हासिल एक आ गया, और नौ तीन कितना होगा बारह और एक तेरह का तीन हासिल तीन आ जाएगा, ठीक है भाई, सॉरी एक आएगा, तेरह का तीन हासिल एक आएगा और ये तीन आ गया, यानी तीन सौ बत्तीस दशमलव पाँच आ गया। डन। तो यहाँ पर हमारा क्षेत्रफल जो आ रहा है वो तीन सौ बत्तीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया।
डन। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आपके पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर हमने इस क्वेश्चन को भी कंप्लीट कर दिया है कि भाई इस तरह से कोई भी अगर ऊपर सरफेस पे ऊपर आ जाए, अर्धगोला आ जाए, तो उस कंडीशन में हमें इस वृत्त को घटाना होता है, जैसा आप देख पा रहे हो, और साथ में हमें इस अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल जोड़ना पड़ता है, तब जाके इसके पूरे का क्षेत्रफल आएगा। देखो पूरे के क्षेत्रफल से तात्पर्य ये है कि भाई इस चीज़ को उठाकर अगर पेंट में डुबो के निकाल दिया जाए, फिर से वही ट्रिक, भाई पेंट में डुबो के निकाल दिया तो कहाँ कहाँ पेंट लगेगा, तो इस कटोरी के ऊपर लग जाएगा, यहाँ इस साइड लग जाएगा। भाई इधर की बात करूं मैं, एक मिनट, भाई इधर की बात करें तो यहाँ पेंट लग जाएगा, इस साइड चारों कोने में पेंट लग जाएगा। लेकिन ये जो बीच में जो गोला मैंने घटाया है ना, तो वहाँ पेंट नहीं लगेगा, क्योंकि उसके ऊपर तो कटोरी थी ना, तो वहाँ पेंट नहीं लगेगा। इसलिए हमने भाई पाया स्क्वायर घटाया कि वो कटोरी, वो गोल वहाँ पे पेंट नहीं है, उसकी जगह पर कटोरी पर पेंट लग गया है, जो कि कितना होता है, उसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है, जो कि होता है दो पाई आर स्क्वायर. भैया आ गया, चलो भाई ठीक है। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है और क्वेश्चन समाप्त होते के साथ साथ हमारा यहाँ पर पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन का जो पार्ट पाँच है उसको भी हम यहाँ पर कंप्लीट करते हैं। और यहाँ पर हमने इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो थर्टी क्वेश्चन हैं वो यहाँ पर कंप्लीट कर लिए हैं और इसी में से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। भाई इस पैटर्न से बाहर तो निकल ही नहीं पाएगा भाई, कोई चांस ही नहीं है, ठीक है। तो आपने अगर ये क्वेश्चन ये शुरू से एंड तक पूरा कंप्लीट किया है, सारे क्वेश्चन को खुद से ट्राई किया है, तो भाई इसी में से आपके क्वेश्चंस बनने वाले हैं और इसी को आपको करना है प्रैक्टिस बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तरीके से कि भाई आपका आधा मार्क्स भी ना कटे। ओके, जितने तरह के पैटर्न आज तक पूछे गए हैं उस तरह के सारे पैटर्न को यहाँ पर हमने यूज़ किया है और थोड़े उस तरह के क्वेश्चंस भी लिए हैं जो कि पूछे जा सकते हैं। डन। तो इसी के साथ ये सेशन यहाँ पर समाप्त होता है, यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमारे तेरहवें चैप्टर का था वो यहाँ पर खत्म होता है। और उसके बाद हम लेके आएंगे इसी के आगे के क्वेश्चन। आगे का तात्पर्य ये है कि भाई इसका वन शॉट रिवीजन और भी बहुत सी चीज़ें हैं, नेक्स्ट चैप्टर भी है, वो भी चीज़ें हम करवाते रहेंगे। डन। तो साथ में जुड़े रहिए, हर चीज़ बिल्कुल बेस्ट क्वालिटी में आपको मिलते रहेगा। उसके बाद में फाइनली अब आपको बताना चाहता हूँ भाई क्या मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो जैसा कि आप लोगों को पता ही है, मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर दो चैप्टर फ्री और उसके बाद बोले भाई पैसा दो, तो भैया ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे यहाँ पर मिलता है हर चीज बिल्कुल बेस्ट क्वालिटी में। ओके भाई बेस्ट क्वालिटी में मिल रहा है और साथ साथ में क्या क्या चीज़ें हैं तो पूरा कंप्लीट कोर्स भी मिल रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं भाई हमारे पास कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर अवेलेबल की बात की है तो हमारे पास कोर्स हैं जैसे CBSE आप देख पा रहे हो, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम। अर्थात क्या हो रहा है भाई, इंग्लिश मीडियम के केजी से ट्वेल्थ क्लास तक, हिंदी मीडियम सातवीं से बारहवीं कक्षा तक सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स यहाँ पर मौजूद हैं। और ये CBSE से तात्पर्य ये है कि भाई जो भी आपके एनसीईआरटी के आधार पर जो भी बोर्ड हैं वो सारे के सारे इसके अंदर यहाँ पर Cover करवाए गए हैं, चाहे वो MP BOARD हो, चाहे UP BOARD हो, चाहे BIHar BOARD हो, चाहे और भी कोई CBSE BOARD ही है, तो इस तरह के बोर्ड सारे के सारे यहाँ पर क्लियर करवाए गए हैं। डन। उसके बाद बहुत से कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम की प्रिपरेशन भी करवाई जाती है, जैसे कि आप देख पा रहे हो भाई N T S C, olympiad, C U T, I T J, NEET, NEET, UP board, Bihar board और spoken English, banking, insurance, R R B, S S C, U P S C, J I B, C I B, इस तरह के पैटर्न के, इस तरह के जो आपके कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम्स हैं, जिनके चार्जेस आप लोगों को पता ही है बाहर कितने ज़्यादा चार्जेस होते हैं, बट यहाँ पर हर चीज़ और बिल्कुल बेस्ट क्वालिटी में और पूरा कंप्लीट कोर्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा है। तो भाई आप इसका फ़ायदा उठाइए और आप इन चीज़ों को अपने फ्रेंड सर्कल में, रिलेटिव में या फिर आपके जान पहचान में कोई भी हैं जो इन कक्षाओं में पढ़ते हैं या इनमें से कोई कोर्स स्टडी करना चाहते हैं तो भाई उनको भी सजेस्ट कर सकते हो, जिससे भाई उनको भी फ़ायदा मिल पाए। आपको फ़ायदा मिल रहा है, उनको भी फ़ायदा मिले तो बहुत अच्छी बात होगी। और हमारे साथ जुड़ने के लिए आप हमारे साथ यूट्यूब पर तो जुड़े हुए हैं, ठीक है, यूट्यूब पर साथ में जुड़े हुए हैं, साथ में आप हमारे साथ सोशल साइट जो फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम और टेलीग्राम, इसमें भी कनेक्टेड रह सकते हो। और अगर एक चीज़ और है स्पेशल आपके लिए, वो क्या, तो भाई अगर आपके, आप चाहते हो पूरा कोर्स बिल्कुल अरेंज और सिस्टमेटिक तरीके से देखना, यानी कि जैसे आप हो कक्षा 10वीं में और आप चाहते हो भाई 10वीं कक्षा मुझे दिख जाए, यानी हिंदी मीडियम पे क्लिक करूँ हिंदी मीडियम आ जाए, उसके बाद 10वीं कक्षा पर क्लिक करूँ 10वीं कक्षा आ जाए, उसके बाद फिर मैं चाहता हूँ, आप चाहते हो भाई कि पांचवा चैप्टर चाहिए, मतलब चैप्टर की लिस्ट, भाई सब्जेक्ट मैथ पे क्लिक किया, मैथ आ गया गणित, उसके बाद पांचवा चैप्टर पढ़ना या कोई सा चैप्टर पढ़ना, उस चैप्टर पर क्लिक किया, उस चैप्टर में जितनी भी वीडियोज हैं सारे आपको लिस्ट में दिख जाए, यानी कि पूरा कोर्स अरेंज और सिस्टमेटिक तरीके से आपको दिखने लग जाए। तो उसके लिए आपको हमारे साथ जुड़ना पड़ेगा हमारी वेबसाइट पे, जो कि है W W W dot magnet brains dot com. भाई इस वेबसाइट पर जैसे ही आप जुड़ोगे तो पूरा कोर्स बिल्कुल अरेंज और सिस्टमेटिक तरीके से आपको दिखेगा, तो यहाँ पर आपकी पढ़ाई और भी ज़्यादा बेहतरीन हो जाएगी। और ऐसा नहीं कि भाई वेबसाइट है तो इस पर कोई चार्ज पे करना पड़ेगा, तो नो भाई, बाय का तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, कूपन कोड कोई सा नहीं लगाना, 100% फ्री है यहाँ पर। भाई यहाँ पर क्या है, 100% फ्री आपको मिलता है, और वो भी हाई क्वालिटी एजुकेशन, क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। ओके चलो भाई ठीक है, तो इसके बाद में फाइनली आपको बताना चाहता हूँ, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.